Arunachal Pradesh में अभी जो हाल फ़िलहाल में ये जो हमारा पाँच तारीख का घटना है, इसको लेकर के थोड़ा सा एक वर्ड बोलना चाहती हूँ। बोल नहीं पा रही हूँ, फिर भी हेल्थ को ज़बरदस्ती हेल्थ से ऊपर वाले से दुआ मांग के बोलना चाहती हूँ कि ये जो अभी कुछ दिन पहले ही, कुछ महीना पहले ही हमारा अरुणाचल प्रदेश का जो भारतीय जनता पार्टी का जो सरकार है और हमारे Assam प्रदेश का जो भारतीय जनता पार्टी का जो सरकार है और हमारे भारत देश का जो भारतीय जनता पार्टी का सरकार है, तीनों लोगों ने मिलकर के बहुत अच्छी अच्छी बातें की थी और बड़े बड़े दावे किए थे कि हमारा बॉर्डर का जो लॉन्ग पेंडिंग जो हमारा एक बहुत ही वैक्सेड इशू जो बाउंड्री का जो मैटर था, इसको हम लोगों ने कोर्ट कचहरी ना करते हुए है एमिकेबली हमने म्यूचुअल सेटलमेंट कर लिया है बोल के। हमारे माननीय union home minister Shri Amit Shah ji के नेतृत्व में दो राज्यों के मुख्यमंत्री ने मिलकर के नई दिल्ली में उन लोगों ने एक एमओयू साइन किया था, एक में एग्रीमेंट साइन किया था कि अरुणाचल प्रदेश और Assam का बाउंड्री इशू पूरा सॉल्व हो गया बोल के। तो फिर ये अगर ऐसे हम तो उस समय में हम बहुत खुश हो रहे थे कि बहुत अच्छी बात है, भारत की सरकार एक अच्छा काम इनिशिएटिव किया है और उसके साथ में दो राज्यों के सरकार ने भी मिलकर के एक मेच्योरिटी के साथ में एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग में आया है सोच के हम खुश हो रहे थे। लेकिन ये अभी हो क्या रहा है? अगर सब कुछ सेटल हो चुका है, सब कुछ ऑल वेल है, तो फिर बीच में ये इतनी बड़ी दर्दनाक घटना कैसे घटी? कैसे Assam प्रदेश से लोग आकर के अरुणाचल प्रदेश के वासियों को धमका रहे हैं? कैसे वहाँ ट्रैक्टर लेके आकर के खेती को, ज़मीन को वो लोग हाल जोत रहे हैं? और कैसे हाल गाय सब कुछ लेकर आकर के और ग्रुप ग्रुप में लोग आकर के वहाँ पे हमारे अरुणाचल के एक बुरी अम्मा को धमकाया गया है कि अरुणाचल के वालों को बता दो कि ये ज़मीन हम लेने वाले हैं, अगर नहीं देंगे तो हम पूरा आग लगा देंगे, ये करेंगे वो करेंगे। तो ये इस तरीके से अगर Assam प्रदेश से, हमारे पड़ोसी प्रदेश से लोग आएंगे, लोगों को भड़काएंगे, उकसाएंगे, प्रोवोक करेंगे, तो फिर अरुणाचल के वासी का क्या होगा, वो क्या करेंगे? और रिटेलिएशन में ये जो अभी स्टेप लिया गया है, लोगों का इतने बेरहमी से, दर्दनाक से एक जो एक अंजाम तक पहुंचा है, ये जो दुर्घटना घटी है, इसको क्या कहेंगे? ये तो कोई अनफॉर्चुनेट, ये this is very unfortunate बोलने से नहीं होगा। ये अनफॉर्चुनेट क्यों हुआ है, किसके चलते हुआ है, इसका फेलियर कौन है? जबकि भारत के सरकार ने बड़े दावे थोपे थे और राज्य के सरकार ने भी बड़े दावे थोपे थे, सीना तान के दावे थोपे थे कि हमने ये समस्या को सॉल्व किया है। ये समस्या इस तरीके से सोशल मीडिया में आके या न्यूज़ चैनल के माध्यम से आके ऑफिस रूम में बैठ के हम लोगों ने इतना लंबा लंबा मीटिंग किया है, हम लोगों ने इसको सॉल्व किया है बोलने से नहीं होगा। आज जिसके वजह से पूरा दो प्रदेश में, दोनों राज्यों में अमन और शांति नहीं है, दोनों राज्यों के लोग बहुत ही विचलित है और बहुत ही एक दर्दनाक भयानक दृश्य देखने को मिला है। तो इसका जिम्मेदार कौन लेंगे, अभी मुझे बताइए। क्या भारत की सरकार की तरफ से माननीय गृह मंत्री जी अमित शाह जी आप लेंगे इसके जिम्मेदार, या हमारे Assam प्रदेश के मुख्यमंत्री दादा हिमंत बिस्वा दा आप लेंगे इसकी जिम्मेदारी, या हमारे arunachalpradesh के young and energetic dynamic handsome CM honourable CM Pema Khandu ji आप लेंगे इसकी जिम्मेदारी? कौन लेंगे इसके जिम्मेदारी? आप लोग, आप तीनों व्यक्ति से मेरा सीधा सवाल है कि आप लोग तीनों अरुणाचल और Assam के भविष्य को कहाँ लेकर के जा रहे हो? प्लीज़ मैं आप तीनों से रिक्वेस्ट करती हूँ, अनुरोध करती हूँ, अगर आप लोगों के बीच में कोई भी करारनामा साइन हुआ है, कोई एग्रीमेंट हुआ है, तो उसके चलते प्लीज़ इसको सॉल्व कीजिए। ये सिर्फ अभी सुनने में आया है कि होलोंगी एरिया में भी हमारा अरुणाचल Assam बाउंड्री में भी कुछ कुछ प्रॉब्लम लोग अंदर अंदर से गुपचुप गुपचुप प्रॉब्लम स्टार्ट कर रहे हैं बोल के सुनने को आ रहा है। तो हर जगह ये इफेक्ट होगा, हर जगह इफेक्ट होगा। और हर जहाँ जहाँ हमारे Assam और अरुणाचल के जितने भी, लास्ट टाइम आप लोगों को पता है तारासो में क्या हुआ था, वहाँ में तोकोबारी में क्या हुआ था, उसके बाद में अभी फिर हमारा ये तोराजान में क्या हो रहा है। तो ये इस तरीके से एक दूसरे के खून के प्यासे होना, ज़मीन के लिए हम लोग, ज़मीन हमारा माँ है, ज़मीन इस देश का जो ज़मीन है ये हमारा सोना चांदी से भी कीमती वाला ज़मीन है। लेकिन हम सब भारतीय हैं और भारतीय होने के साथ साथ हम एक एक प्रदेश में हम अपनी एक बाउंड्री सीमा क्षेत्र के तयशुदा सीमा क्षेत्र के अनुसार हम रहते हैं। तो उस सीमा क्षेत्र के अंदर में जितने लोग हम लोग रहते हैं वो सब हम लोग मिलकर के आपसी सद्भावना, प्रेम, भाईचारा मेंटेन करके रहना चाहिए, ना कि इस तरह की नफरत को पाल के एक दूसरे के खून के प्यासे होके रहना है। तो ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण घटना है जिसको इंग्लिश में कहते हैं अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट। लेकिन ये दुर्भाग्यपूर्ण घटना, ये अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट किसके फेलियर के वजह से हुआ है? बड़े-बड़े वादे करने से, बड़े-बड़े दावे तोकने से नहीं होता है। इसको जल्द से जल्द हल किया जाए। केवल ये तो एक मुझे लगता है कि ये सिर्फ एक बहुत ही फ्रस्ट्रेटेड, मतलब लोग जब ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन हो जाता है तो लोग इस तरीके से एक दूसरे के मतलब जान के उतारू हो जाते हैं। तो ये सिचुएशन आने तक किस लिए हमारे दो राज्यों के सरकार और हमारे भारत देश के सरकार, जिसे कहते हैं आप लोग डबल ट्रिपल इंजन का सरकार, तो डबल ट्रिपल इंजन का सरकार का कौन सा मैकेनिज्म फेलियर हो गया है जो आज ये स्थिति तक आना पड़ रहा है? ये बहुत ही गलत बात है। और आप लोगों ने कल देखा arunachalpradesh राज्य के पुलिस के गाड़ी को पूरा तोड़ मरोड़ के हमारे Assam प्रदेश के भाइयों ने, बहनों ने तोड़ मरोड़ के रखा है। तो ये एक सरकार के ऊपर में दू, दूसरे राज्य के लोगों ने एक सरकार के ऊपर में गवर्नमेंट के गाड़ी को तोड़ना मतलब सरकार को तोड़ना, गवर्नमेंट के प्रॉपर्टी, किसी भी प्रॉपर्टी पर हमला करना मतलब सरकार पर हमला करना है। तो सरकार आप चुप क्यों है? प्लीज आप अपना पीस तोक जो भी है, आपका एग्रीमेंट तोक जो भी तोक है, एसी रूम वाला तोक है या क्या तोक है, आप प्लीज स्पॉट में जाइए, स्पॉट में जाइए और मुआय उसका जायजा लीजिए, मुआयना कीजिए कि एग्जैक्टली प्रॉब्लम कहाँ से हुआ, क्यों हुआ, और उस प्रॉब्लम को फाइंड आउट करके उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन लेके आइए। अगर आप देर करोगे तो और बहुत सी जाने, बहुत सी जानों को हमें गंवाना पड़ेगा। ये बिल्कुल दोनों ही राज्यों के लिए गवारा नहीं है और दोनों ही राज्यों के लिए ये बिल्कुल भी एक अच्छा अलामत नहीं है। तो इसके लिए मैं अपनी तरफ से मैं एक बीमार पेशेंट हूँ, फिर भी मैं अरुणाचल राज्य के एक निवासी होने के नाते मैं अपने प्रदेश के सरकार से भी और हमारे पड़ोसी राज्य के प्रकार सरकार हमारे हेमंत दा जी से भी, सबसे मैं आप सबसे और हमारे अमित शाह जी से भी मैं हाथ जोड़कर विनती करती हूँ, प्लीज़ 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 इसको जल्दी से सुलझाइए। और हमारे माननीय केंद्रीय मंत्री जी जीजा जी किरण जी से भी मेरी हाथ जोड़कर दरख्वास्त है कि आप लोग प्लीज़ ये मेगा रैली नौ साल का लेखा जोखा हिसाब किताब मोदी जी के नेतृत्व में ये हुआ, किरण जी के नेतृत्व में ये हुआ, पेमा जी के नेतृत्व में ये हुआ, इसका हिसाब आप लोग बाद में दीजिएगा, सेलिब्रेशन बाद में कीजिएगा। पहले जो हमारी गंभीर स्थिति उत्पन्न हुई है हमारे दो राज्यों के बीच में, इसको सुलझाइएगा जल्दी से जल्दी। आग को सुलगने से पहले पानी डालने का काम कीजिए प्लीज़। मैं इसी बहुत ही चिंता और इसी अपील करने के लिए मैं आ, मेरी स्थिति में मुझे साथ नहीं दे रहा है हेल्थ की स्थिति, फिर भी मैं आप सबके बीच में उपस्थित हुई हूँ। और साथ ही साथ ये ज़रूर कहना चाहूँगी, हमारे दोनों राज्य के हमारे जितने भी सिटीजन हैं, चाहे वो Assam के हो या अरुणाचल के हो, प्लीज़ आप लोग धैर्य रखिए। किसी भी समस्या का हल लड़ाई झगड़ा या जान देना जान लेना से नहीं होता है। हर एक चीज़ों का समस्या के लिए समा, समस, समस्याओं का समाधान बैठ करके आपस में चर्चा करके डिस्कस करके सही और गलत का पक्षपात को देखने के बाद में गलत को गलत करार दिया जाए, सही को सही करार दिया जाए, तभी जाकर के एक उसका एक सोल्यूशन आएगा। नहीं तो आज इसने मुझे मारा, कल मैं उसको मारूंगा, आज इसने मुझे छेड़ा, कल मैं उसको बदला लूंगा। वो मोसेस वाला जो एक रिवेंज, जो हमारा मोसेस वाला फॉर्मूला है, आँख के बदले आँख, कान के बदले कान, ऐसा मत कीजिए। मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ, आप लोग शांति बनाए रखें और उस ऊपर वाले से, परमात्मा से आप लोग दुआ कीजिए कि हमारे दोनों राज्य में आपसी प्रेम सद्भावना हमेशा बरकरार रहे और कुछ कुछ इश्यूज को लेकर के हम लोग इतना इसको ऐसा ना बना दे जिसका चलते हमारा रिलेशन, कॉर्डियल रिलेशन खराब हो। और कल सीएम साहब का स्टेटमेंट सुनने को मिला था कि ये कोई बाउंड्री डिस्प्यूट नहीं है, ये कोई पर्सनल प्रॉब्लम है बोल के सीएम साहब ने एक बहुत ही गैर जिम्मेदाराना स्टेटमेंट दिया था। जबकि आज सुबह मैंने मीडिया में देखा, एक मीडिया चैनल वहाँ स्पॉट पे गए, उन्होंने तोराजान के निवासियों से डिस्कस किया, बात किया, वहाँ से पड़ताल किया तो पता चला कि जो है इशू है वो बिल्कुल बाउंड्री को लेकर के, सीमा क्षेत्र को लेकर के इशू है। Assam प्रदेश से कुछ लोग आए थे कई दिनों से, उन्होंने नाम बोला, एक बंदे का नाम भी बोला, क्या बोरा बोला मैं भूल गई, लेकिन उसने बोला उस बंदे के इनिशिएशन में ही, उसके भड़काव में ही लोग ऐसा कर रहे हैं, जबकि वो उसका ट्रैक रिकॉर्ड भी उसका इतना क्लियर नहीं, वो कुछ महीने पहले ही जेल से छूटा हुआ है। उस आदमी के वजह से इतना सारा दंगा फसाद, इतना जान दे ले पा रहा है लोग, तो इसके लिए उसको भी पकड़िएगा और इस तरीके से भड़काऊ भाषण देने वाले को, इसको तो बिल्कुल बख्शना नहीं चाहिए, इसको सख्त से सख्त सजा देना चाहिए। और दो राज्यों के अमन और शांति को, चैन को जो खराब करेगा, खत्म करेगा सोचने वाला, वो क्रिमिनल होता है। उसके ऊपर में अपुआपा एक्ट लगाइए, उसको जेल में डिटेंशन कीजिए, उसको सख्त से सख्त सजा दीजिए। यही अपील लेकर के मैं आप सबके सामने उपस्थित हुई हूँ। धन्यवाद, नमस्कार।